यह एक दिव्य ज्ञान सत्र है, परमहंस संहिता है ये। इस परमहंस संहिता की फलश्रुति ब्रह्म ही है। इस परमहंस संहिता, इस सनातन वार्ता ब्रह्मरस की जो फलोपलब्धि है, फलादेश है, फलश्रुति है, वह ब्रह्म ही है, परमात्मा ही है। इसलिए कथा श्रवण का फल ईश्वर है। यह कथा समग्रतः, पूर्णतः, स्वभावतः भगवद विग्रह है। ये भगवदीय वार्ता है, सनातनी वार्ता है, ये ईश वार्ता है, इसकी व्याख्या है, भगवदीय विवेचन है। यह स्वयं भगवान ही है। शास्त्रकार महापुरुषों का यही अभिमत है। श्रीमद् भागवत भगवान का वांग्मय चिन्मय रूप है, शब्द रूप है, वैखरी रूप है, आखर अक्षर रूप है। इस धरती पर हर चीज मिटती है, अक्षर कभी नहीं मिटता। यह हर वस्तु नश्वर है, क्षणभंगुर है, विनाशी है, उसमें विकार है, परिवर्तन है और उसका अंत है। यहाँ के प्रत्येक पदार्थ का अंत है, पर जिसका अंत नहीं है वो अक्षर है। अक्षर कभी क्षरण को नहीं जाता, उसमें क्षरण नहीं होता, क्षय नहीं होता। तो ये अक्षर ब्रह्म, अक्षर ब्रह्म की उपासना है। यह तत्वतः अभेदोपासना है। अभेदोपासना का अर्थ है कि कोई भेद नहीं रह जाता जीव में और ब्रह्म में, भक्त और भगवान में, सिद्ध और साधक में, गुरु और शिष्य में। देखने में दो अलग अलग ध्रुव दिखाई देते हैं, शिष्य और गुरु के। गुरु शिष्य निसंदेह दो ध्रुव हैं, पर तत्वतः उभय रूप से वो एक ही सत्ता है। वो युगल, वो दो दिखने वाले एक ही हैं। उनके बीच में श्रद्धा, भक्ति, ज्ञान, वैराग्य, आस्था, भगवदीय मान्यता और अपूर्व समर्पण, परस्पर एक दूसरे के लिए प्रीति, एकात्मता, उस द्वि को, उस द्वैत को मिटा देती है।